एक ऐसा बच्चा जो कि बिना ग्रेविटी पैदा होता है और पैदा होते ही हवा में उड़ने लगता है। तो आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी ही मूवी को देखेंगे। मूवी शुरू होती है और हमें एक प्रेग्नेंट लेडी दिखाई जाती है जिसका नाम नतालिया होता है और तभी उसकी डिलीवरी का टाइम भी आ चुका होता है और उस वक्त नतालिया की मदर अलीना भी उसके साथ होती है। नतालिया की तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है और उसकी माँ फौरन उसे हॉस्पिटल ले जाती है, लेकिन रात काफी हो चुकी थी इसलिए हॉस्पिटल में ज्यादा डॉक्टर अवेलेबल नहीं होते। लेकिन वहाँ पर एक नर्स होती है जो उसकी डिलीवरी कर देती है और नतालिया का बच्चा पैदा हो जाता है। लेकिन सब उस बच्चे को देखकर काफी हैरान और परेशान हो जाते हैं क्योंकि उन लोगों को उस चीज पर यकीन नहीं आ रहा था जो वो देख रहे थे, क्योंकि बच्चा पैदा होते ही हवा में फ्लाई करना शुरू हो जाता है। नतालिया भी ये देखकर काफी हैरान हो जाती है और वो अपनी मदर को कहती है कि हमारे यहाँ एक एंजल बच्चे की पैदाइश हुई है। लेकिन नतालिया की मदर एक समझदार और एक्सपीरियंस लेडी होती है और वो फौरन समझ जाती है कि बच्चा अबनॉर्मल है और ऐसा ही होता है क्योंकि वो बच्चा विदाउट ग्रेविटी पैदा हुआ है। वो लोग काफी पुअर और प्रोटेक्टेड लोग होते हैं और फौरन हॉस्पिटल को छोड़कर चले जाते हैं, जबकि नर्स उन्हें काफी समझा रही होती है कि अभी उनके जाने का टाइम नहीं हुआ है, लेकिन वो उसकी नहीं मानते और अपने घर आ जाते हैं। जब वो लोग घर आ जाते हैं तब नतालिया की मदर उसे एक अजीब सा क्वेश्चन पूछती है। वो पूछती है कि तुम याद करो कि इस बच्चे का बाप कौन है, लेकिन नतालिया को याद नहीं आ रहा होता कि उस बच्चे का बाप कौन है। फिर उसकी मदर उसे बताती है कि ये कोई नॉर्मल बच्चा नहीं है और इस बात को हमें राज रखना है और अगर इस बात का किसी को पता चल गया तो हमें कई मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। फिर वो बच्चे का नाम सिलेक्ट करते हैं, तब उसका नाम ओस्कर रखा जाता है और ओस्कर सच में नॉर्मल बच्चा नहीं था क्योंकि उसे संभालना काफी मुश्किल था। जब वो लोग उसे अकेला छोड़ते थे तो वो छत से जाके चिपक जाता था और कई देर तक वहीं पर चिपका रहता था। ये देखकर उसकी नानी उसके लिए काफी बेड्स बनाती है ताकि वो बच्चा जमीन पर ही रहे और छत को भी वो काफी शोर और लाइट वेट बना देते हैं ताकि बच्चे को चोट न लगे, क्योंकि उन लोगों को इस बात का भी डर था कि अगर उन्होंने इसे बाहर अकेला छोड़ दिया तो वो हवा में उड़ जाएगा और स्पेस में कहीं चला जाएगा। इसीलिए वो लोग ऑस्कर के लिए काफी कॉन्शियस होते हैं और उसकी नानी और उसकी माँ उसका काफी ख्याल रखते हैं। फिर वक्त के साथ साथ ऑस्कर बड़ा होना शुरू हो जाता है, लेकिन वो घर पर ही रहता है क्योंकि उसकी नानी उसे बाहर जाने नहीं देती। घर रहकर वो मोस्टली टीवी और सुपरमैन के कार्टून्स देखा करता था और वो खुद भी यही अज्यूम करता था कि वो भी एक सुपर हीरो है। फिर ऑस्कर कई दफा अपनी मदर नतालिया से पूछता है कि वो लोग उसे बाहर जाने क्यों नहीं देते, लेकिन वो उसकी इस बात को इग्नोर कर देते हैं। ऑस्कर खिड़की से बाहर कई दफा लोगों को देखता रहता था और अपने जैसे बच्चों को भी जो स्कूल जा रहे होते हैं और हसरत भरी निगाहों से खेलते हुए बच्चों को देखता रहता था और आजाद जिंदगी को भी बहुत ज्यादा मिस करता था। वो ये सोचता था कि वो शायद हमेशा के लिए यहाँ कैद में ही रहेगा। फिर एक दिन ऑस्कर घर की इस कैद से तंग आकर खिड़की से बाहर जाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी नानी उसे देख लेती है और वो काफी गुस्से में आ जाती है। ये इंसिडेंट देखने के बाद उसकी नानी सारी विंडोज को सील कर देती है और ऑस्कर को समझाती है कि वो कभी भी इस घर से बाहर नहीं जाएगा, न उन बच्चों की तरह जो स्कूल जाते हैं, और वो घर पर ही रहकर पढ़े। ये सुनकर ऑस्कर की मदर काफी गुस्से में आ जाती है और कहती है कि कब तक हम इसको इस कैद खाने में रखेंगे, एक न एक दिन इसने बाहर जाना है। फिर ऑस्कर की मदर उसके लिए एक जैकेट लेकर आती है जिसकी पॉकेट में वो दो पत्थर रखती है ताकि वो उड़ ना सके। वो अपनी मदर की बात नहीं सुनती और ऑस्कर को बाहर ले जाती है और साथ में वो ऑस्कर को ये भी बताती है कि वो सुपरमैन की तरह अपना राज किसी को नहीं बताएगा, वरना वो भी कभी सुपरमैन नहीं बन सकेगा। फिर एक दिन ऑस्कर अपनी मदर के साथ कुछ सामान परचेज करने चला जाता है और वहाँ पर एक बच्ची से टकरा जाता है। उस बच्ची का नाम अगाता होता है। अगाता का सारा सामान उसके हाथों से नीचे गिर जाता है और वो ऑस्कर पर काफी चिल्लाती है और ऑस्कर को दो पानी की बोतल्स दे देती है और कहती है कि अब तुम्हारी पनिशमेंट ये है कि तुम इसे मेरे साथ मेरे घर लेकर जाओगे। लेकिन ऑस्कर इसके लिए इनकार कर देता है, लेकिन अगाता उसे ऐसा करने के लिए फोर्स करती है। तब ऑस्कर उसके लिए राजी हो जाता है और अपनी मदर को बिना बताए वो उस बच्ची के साथ चला जाता है। अब ऑस्कर के हाथ में दो बारी बोतल्स होती है और उसकी पॉकेट में पत्थर भी होते हैं। इसकी वजह से वो काफी हैवी महसूस कर रहा होता है। वो अपनी पॉकेट के दोनों पत्थरों को निकाल कर फेंक देता है। अब अगाता के साथ उसकी फ्रेंडशिप हो जाती है। फिर अगाता अपने घर पहुंच जाती है और वो ऑस्कर से पानी की बोतल्स मांगती है, लेकिन ऑस्कर पानी की बोतल देने से इनकार कर देता है क्योंकि उसे पता होता है कि अगर उसने ये पानी की बोतल उसे दे दी तो वो हवा में उड़ जाएगा, क्योंकि अगाता ना समझ होती है और वो ऑस्कर से बोतल छीन लेती है। जैसे ही वो ऑस्कर से बोतल लेती है तो वो हवा में उड़ जाता है। वो जगह चारों तरफ से काफी बंद होती है, इसलिए ऑस्कर ज्यादा ऊंचा नहीं उड़ पाता। अगाता ये देखकर काफी हैरान हो जाती है और चिल्लाकर उसे सुपरमैन कहती है। ऑस्कर उससे हेल्प मांगता है। ये सुनकर अगाता फौरन अपने रूम में जाती है और अपना एक पिंक कलर का बैग उठाकर लाती है जो पत्थरों से भरा होता है और उनका आइडिया ये था कि इन पत्थरों को वो अपनी पॉकेट में रखेगा, जो कि एक अच्छा आइडिया था। इनका ये प्लान अच्छा साबित होता है और ऑस्कर नीचे आ जाता है। फिर उनकी गहरी दोस्ती हो जाती है। फिर ऑस्कर अगाता को कहता है कि तुम प्रॉमिस करो कि इस बात को सीक्रेट रखोगी और किसी को नहीं बताओगी। दूसरी तरफ ऑस्कर के गायब होने की वजह से उसकी मदर और उसकी नानी काफी परेशान होती है। वो उसे काफी ढूंढती है और वो ये सोच लेती है कि वो शायद हवा में उड़ गया है, क्योंकि जो पत्थर उसकी मदर ने उसकी पॉकेट में रखे होते हैं वो उन्हें जमीन पर गिरे हुए मिलते हैं। फिर ऑस्कर उसी बैग के साथ जो अगाता ने उसे दिया था उसे लेकर घर आ जाता है और अपनी मदर को अगाता के बारे में बताता है। फिर उसकी मदर उससे पूछती है कि कहीं तुमने अपना राज उसे तो नहीं बता दिया, लेकिन वो अपनी मदर को झूठ बोल देता है कि मैंने नहीं बताया। फिर ऑस्कर और अगाता कई दिनों तक एक दूसरे से मिलते रहते हैं। फिर एक दिन ऑस्कर की मदर को इस बात का पता चल जाता है कि अगाता उस राज के बारे में जानती है। फिर उसी दिन के बाद उसकी मदर उसे अगाता से मिलने नहीं देती, जबकि अगाता काफी दफा ओस्कर से मिलने उनके घर पर आती थी, लेकिन नतालिया उसे दरवाजे से ही भेज देती थी। फिर उन लोगों के आसपास के लोग उन्हें शक की निगाहों से देखने लगे, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि शायद ओस्कर की मदर और उसकी नानी उसके साथ बुरा सलूक करते हैं। तभी वो उसे घर से ज्यादा बाहर आने नहीं देते और वो स्कूल भी नहीं जाता। फिर इस बारे में वो पुलिस को बता देते हैं। अगले दिन पुलिस उनके घर आ जाती है और उन लोगों को वार्न करती है कि वो ओस्कर को कल से स्कूल भेजें और मजबूरन उन लोगों को ओस्कर को स्कूल भेजना पड़ता है। फिर ओस्कर की मदर उसके साथ स्कूल जाती है और उन्हें इस बात का भी ख्याल आ जाता है कि ओस्कर एक नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकता। फिर वो ओस्कर को ले आती है और उनकी आंखें आंसुओं से भर जाती है। उसकी मदर इस बात को समझ जाती है और वो घर छोड़ने का फैसला करते हैं। फिर वो अपने घर को छोड़कर बहुत दूर एक जगह पर रहना शुरू कर देते हैं। काफी साल गुजर चुके होते हैं और अब ओस्कर भी जवान हो जाता है। उसकी मदर काफी ओल्ड हो जाती है और उसकी नानी की डेथ हो जाती है। पर ओस्कर के पास अब तक वो बैग होता है जो अगाता ने उसे दिया था। वो उस बैग को कभी भी अपने से दूर नहीं करता था, यहाँ तक कि सोते वक्त भी वो उसे अपने साथ लेकर सोता था। लेकिन आज भी उसका लाइफस्टाइल जीने का वही तरीका है, घर में रहकर ही वो जिंदगी गुजारता है और उसकी जिंदगी सीक्रेट पर ही चल रही होती है। ओस्कर की मदर और वो एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते थे। ओस्कर अब अपनी जिंदगी से परेशान हो चुका था। इस राज को छुपाते हुए वो काफी तंग आ चुका था। फिर वो सोचता है कि अगर दुनिया को उसके बारे में पता चल जाएगा तो वो थोड़े ही वक्त में पूरी दुनिया में मशहूर हो जाएगा, जैसे कि उसका आइडल मैन सुपरमैन, और उसके ऊपर बहुत सी किताबें भी लिखी जाएंगी। लेकिन उसकी मदर ऐसा कभी नहीं चाहेगी। लेकिन उसकी मदर उसे समझाती है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि उसकी मदर को ऐसा लगता था कि अगर दुनिया को इस राज का पता चल गया तो वो उसे खो देंगे। फिर वो अपनी माँ की खातिर सब्र कर लेता है, लेकिन फिर उसका सब्र खत्म होना शुरू हो जाता है और एक दिन वो अपनी मदर को बगैर बताए घर से बाहर चला जाता है। फिर वो एक मैजिक शो में चला जाता है जहां लोगों के टैलेंट को दिखाया जाता है और वो पहली मर्तबा अपने टैलेंट को दिखाने वहां चला जाता है। फिर उसी रात वो शो हिट हो जाता है और उसकी माँ भी उस शो को देख लेती है। इस मामले में ओस्कर की मदर बेबस है, क्योंकि काफी लोग ओस्कर को टीवी पर देख चुके होते हैं और वो फेमस भी हो चुका होता है। फिर अगले दिन वो एक आदमी जिसका नाम डेविड होता है उससे मिलता है और असल में वो आदमी और असल में वो आदमी कंटेंट एजेंट होता है और वो ओस्कर को कहता है कि मैं तुम्हारी मशहूर होने में मदद कर सकता हूँ, हम बहुत बड़े बड़े शो ऑर्गेनाइज करेंगे जिससे तुम फेमस हो जाओगे। फिर वो ओस्कर को एक बहुत बड़ा घर दे देता है जहाँ पर वो रह सके, पर उससे एक कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करवाता है क्योंकि ओस्कर भी मशहूर होना चाहता था। वो दोनों मिलकर बहुत बड़े बड़े शो में जाकर अपनी परफॉर्मेंस दिखाते हैं और रातों रात ओस्कर भी एक फेमस पर्सनैलिटी बन जाता है और बाद में ऑस्कर को नाम दिया जाता है द मैन विदाउट ग्रेविटी। वो लोग अपने काम में काफी इंजॉय कर चुके होते हैं और उन्होंने काफी पैसा भी कमा लिया होता है। लेकिन फिर एक दिन ऑस्कर को इस बात का रियलाइज होता है कि जो ड्रीम उसने बचपन में देखा था सुपरमैन बनने का, वो सुपर हीरो नहीं है, बल्कि वो तो एक कठपुतली बन चुका है जिसे लोग अपने एंजॉयमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं। कभी तो लोग उसे फोटो शूट में बुलाते थे और कभी उसे मैजिक शो में। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसे ये सब नापसंद होना शुरू हो जाता है। हालांकि उसके ऊपर बहुत सारी बुक्स भी लिखी जाती है, बहुत सारी मैगजीन्स भी छपती हैं और कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्री जिसमें उसकी नानी और उसकी मदर को काफी बुरा प्रेजेंट किया, जिसे सुनकर ऑस्कर को काफी बुरा लगा। और फिर एक आखिरी शो होता है जिसमें उसे एंजल का कॉस्ट्यूम पहनाया जाता है, जो उसे बहुत बुरा लगता है। वो कहता है कि मैं कोई एंजल नहीं हूँ। उसे काफी गुस्सा आता है और वो शो में ही लोगों को बुरा भला कहना शुरू कर देता है। फिर वो अपनी मदर को कहता है कि वो ये सब कुछ छोड़ने का फैसला कर चुका है। फिर वो अपने एजेंट को कहता है कि बस मेरा काम यही तक था, मुझे अब मशहूर नहीं होना और अब वो ये काम नहीं करेगा। उसका एजेंट उसे समझाता है कि तुम इसे ऐसे नहीं छोड़ सकते, लेकिन ऑस्कर इन सब से तंग आ चुका होता है। वो कहता है कि तुम लोगों को जाकर यह कह दो कि द मैन विदाउट ग्रेविटी मर चुका है या हवा में कहीं पर उड़ गया है। फिर वो अपनी माँ को भी गुड बाय कह देता है क्योंकि वो एक अलग जिंदगी जीना चाहता था। और अगले दिन न्यूज पर यह खबर आ जाती है कि द मैन विदाउट ग्रेविटी मर चुका है और बहुत से लोग उस पर तरह तरह की क्लेम करते हैं। ऑस्कर की माँ अकेली रहना शुरू कर देती है और कई विजिटर्स ऑस्कर के बारे में पूछने उनके घर आते जाते थे, लेकिन वो कुछ भी उन लोगों को नहीं बताती। और फिर काफी साल गुजर जाते हैं। फिर ऑस्कर की मदर की डेथ हो जाती है, लेकिन ऑस्कर अभी तक जिंदा था। वो एक अलग लाइफस्टाइल में अपनी जिंदगी गुजार रहा था। उसने काफी बड़ी दाढ़ी रख ली थी और व्हील चेयर पर रहता था ताकि दुनिया को कभी भी उसके सीक्रेट का पता ना चले। वो अपना नाम भी चेंज कर चुका था और एक होटल में रिसेप्शनिस्ट की जॉब करने लगा। सब लोग उसके साथ काफी अच्छा ट्रीट करते थे। और एक दिन उसके बचपन की फ्रेंड अगाता उससे मिलती है। वो ऑस्कर को उस पिंक बैग की वजह से पहचानती है जो आज भी ऑस्कर के साथ था, जो उसे बचपन में उसने दिया था और उस बैग की वजह से ही वो जमीन पर रहा और उसकी शादी भी नहीं हुई है। वो दोनों एक दूसरे से मिलकर काफी खुश हो जाते हैं, लेकिन अगाता अपनी जिंदगी से सेटिस्फाइड नहीं थी क्योंकि अब अगाता का करेक्टर अच्छा नहीं रहा। उसका मकसद सिर्फ पैसे कमाना बन गया था। वो काफी मर्तबा कई मेल्स के साथ उसी होटल में आया करती थी जहाँ पे ऑस्कर था, जिसे देखकर ऑस्कर को बहुत बुरा लगता था। ऑस्कर कई दफा अपने दिल की बात अगाता के सामने एक्सपोज करता था, लेकिन वो काफी बदल चुकी थी और उसकी बातों को इग्नोर कर देती थी। इस बात से साफ जाहिर हो जाता है कि ऑस्कर ने अभी तक उसे अपने दिल से नहीं निकाला। अगाता के बदलने की वजह ये थी क्योंकि उसने काफी दुखों में जिंदगी गुजारी थी और ऑस्कर भी उसे छोड़कर चला गया था। फिर वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे को अंडरस्टैंड कर लेते हैं और दोनों एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। फिर उसी घर में रहना शुरू कर देते हैं जहां वो बचपन में रहा करते थे। और यहाँ पर मूवी का एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।